Nematode. किसान साथियों, अभी तक आपने ये सुना होगा कि अमरूद में नीमाटोड है, अभी तक हम वहीं पर देख रहे थे। ये नीमाटोड के बारे में मैंने जो एक और दवाई बायर की बताई थी तो बताया था कि ये मिर्ची और टमाटर में भी आता है और ये खीरे में भी आता है, जो कि अधिकतर दवाइयाँ यह लिखती हैं कि केवल यह इन्हीं में प्रयोग होता है। किसान साथियों, आज जहाँ पर मैं खड़ा हूँ, यह गांव अहमदाबाद से 70 किलोमीटर दूर है दूर है और मेरे इस टूर का उद्देश्य ये था कि मैं उन किसानों से मिलूं कि उनको क्या समस्याएं आई हैं और वो क्या प्रयोग करते हैं और किस प्रकार उन्हें फ़ायदा हो रहा है या नुकसान हो रहा है और ये किस प्रकार इस बीमारी का उपचार कर रहे हैं। किसान साथियों, मेरे साथ खड़े हैं मुकेश भाई और ये कठवाड़ा गांव के हैं जो अहमदाबाद से 70 किलोमीटर दूर है। ये एक टीचर भी हैं, अध्यापक भी का कार्य करते हैं और ये इनका एक खेत है। पिछले साल इस खेत में क्या हुआ कि ये दो फसल लेते हैं। पहली फसल लेते हैं मूंगफली की और दूसरी फसल लेते हैं ये आलू की। मूंगफली और आलू के बीच में लगभग 20 से 25 दिन का अंतर होता है, जिसमें ये इसकी निराई गुड़ाई के बाद में अपनी दूसरे खेत की तैयारी करते हैं। किसान साथियों, पिछली बार इन उनके मूंगफली का उत्पादन लगभग 50 प्रतिशत कम हुआ। तो मुकेश भाई ठहरे अध्यापक तो सोचने लगे कुछ ना कुछ गड़बड़ हुई है। तो इन्होंने कोई ज़्यादा ध्यान नहीं दिया, चूँकि आमदनी से निश्चित थे, तनख्वाह तो मिलती है, लेकिन इनके दिमाग में एक बात चलती रही कि कुछ ना कुछ गड़बड़ हुआ। उसके बाद लगाया इन्होंने आलू। आलू लगाने के 20 से 25 दिन बाद इनको पता चला कि मेरे पड़ोसी जो लोग हैं और जो दूसरे खेत हैं उनकी बढ़वार बहुत ज़्यादा है और मेरे इनकी बढ़वार नहीं है। तो इन्होंने एक डीलर को कांटेक्ट किया और उन्होंने उन्हें एक दवाई बताई कि आप इस दवाई को लगाइए। इसमें इन्होंने उसमें दो दवाई लगाई। उस डीलर ने बताया कि आप मुकेश भाई ये दवाई लगाकर देखिए। तो इन्होंने इनका अमूमन खर्चा लगभग 1800-1900 का एक एकड़ में आया। जो डीलर थे, अभी मैं आपको उनसे मिलवाऊंगा, उन्होंने कहा कि मुकेश भाई आप इनको दो बार ये दवाई लगाइए। लेकिन मुकेश भाई ने ये सोचा कि भाई ये पता नहीं इससे फ़ायदा होगा या नहीं होगा। पहली दवाई लगाने के बाद जो आलू लगे उसका साइज ये है, आप आप देख लीजिए, ये वाला साइज है, ये साइज है उन आलू का, ये देखिए। अब इन्होंने 60 दिन बाद, इन्होंने कहा था कि कुछ दिन बाद एक दूसरी दवाई भी लगाना, फिर इस दवाई को रिपीट करना। तो जो दवाई इन्होंने नहीं लगाई, इन्होंने सोचा कहीं ऐसा ना हो खर्चा ज़्यादा हो जाए और आमदनी रह जाए, तो उसके आलू का ये असर है। ये देखिए आप, ये इसमें नेमाटोड नज़र आ रहा है, ये है नेमाटोड का। और अगर आप इनके पौधे में देखोगे, ये इनके पौधे हैं, तो जब मैं राहौरी में था तो मुझे एक वैज्ञानिक ने बताया था कि नीमाटोड का बहुत आसान तरीका है, आप पौधे की जड़ निकालिए, पानी से धोइए और इस प्रकार, जैसे मैंने ये दवाई है ना उंगली में, इस प्रकार दबाकर ऐसे खींचिए। अगर आपको कोई भी उसमें गांठ नज़र आई, कहीं भी आपके ऐसा महसूस हुआ, तो समझिए नीमाटोड की शुरुआत हो चुकी है। और अगर नहीं आया तो समझ लीजिए कि नीमाटोड की शुरुआत नहीं है। किसान साथियों, एक दवाई लगाने के बाद में ये पौधे की लंबाई हुई और ये इनकी पैदावार है। अब हम आइए मुकेश भाई से बात करते हैं कि इन्हें इस दवाई लगाकर क्या फ़ायदा हुआ, कैसा लगा और दूसरी बार इन्होंने दवाई क्यों नहीं ली। मुकेश भाई, आपका स्वागत है अमेजिंग किसान चैनल में। पहले जो दर्शक देख रहे हैं, आप उनको अपना परिचय दीजिए कि आप क्या काम करते हैं, किस चीज़ की खेती करते हैं।
मेरा नाम पटेल मुकेश भाई है। मैं गुजरात से कठवाड़ा गांव के रहने वाला हूँ। मैंने जब भी फसल आलू का बोया था तब हर साल में अच्छा आलू होता था मेरा, लेकिन इस साल एक महीने के बाद मैंने देखा कि आसपास वालों के खेतों में ज़्यादातर आलू का दोनों चास एक बीजे एक दूसरे से मिल जुले हुए थे और पूरा पाक एकदम किल्लोल करता था। लेकिन हमारे खेत में कुछ ना कुछ गड़बड़ मेरे को दिखाई दी और मैंने हर रोज़ मैं जहाँ से दवाई लेता हूँ वो मेरा मेरे मित्र भी है और इससे मैंने बात की तो इसने बताया कि नीमाटोड होगा शायद। तो उसने विजिट की और मेरे को बोला कि निस्टोड नाम की एक दवाई आती है और किक दोनों आपको देना है। तो मैंने इससे लिया और दिया। तो एक महीने के बाद तो करीबन समझो कि वो ज़मीन है, इससे बाहर ही पौधा आया था, समझो करीबन चार इंच का होगा। तो इसे बाहर ही इसका ग्रोथ ही नहीं हो रहा था। जब भी दवाई दी तो उसके चार पाँच दिन इसका ग्रोथ आने का शुरू हुआ, मेरे को दिखाई दिया कि उसमें दवाई की असर शुरू शुरू हो गई है। और देखते देखते पौधा ऐसा हुआ इसका डॉडी और दिखने में भी बहुत बढ़िया लंबा और इसकी क्या अभी तो पौधा समाप्त होने का समय है, फिर भी उसका हाइट और डेड आज भी ऐसा ना ऐसा है, समझो कि एकदम ग्रीनरी वाला।
और मैंने एक आ, उसने दो बार मेरे को ये दवाई देने को कहा था, लेकिन मैंने आ, शायद ऐसा सोचा कि एक बार अच्छा हुआ है तो ज़्यादातर खर्चा करने का मन मेरा नहीं हुआ, तो मैंने नहीं दी। तो आज मेरे को नुकसान है, दिखाई भी दे रहा है। देखो मैं दिखाता हूँ, जब भी पहले नेमाटोड नहीं था और दवाई दी तो इसका जो आलू है वो अच्छा है, साइज भी, और इसके ऊपर नेमाटोड का कोई असर नहीं है।
आलू है साइज़,
और इसके बाद वाला जो पिछले जो जब भी दवाई नहीं दी थी तो इसमें देखो नेमाटोड का पूरा असर है।
ये आलू है, ये बाद वाले हैं, अगर दूसरी देते तो।
ए, ए उसके बाद वाले है जो जब भी दी होती तो ये नहीं होता, और पैदावार अच्छी होती और ये आलू भी बढ़िया होता। जो छोटा था वो बड़ा भी होता, क्योंकि वो नेमाटोड की असर के हिसाब से उसका ग्रोथ भी नहीं हो रहा।
अच्छा मुकेश भाई ये बताइए, अभी आपने जो दूसरी डोज थी नहीं दी, और अगर देते तो कितनी उम्मीद थी, मतलब अगर कितना जो हर साल फसल होती थी आपकी उससे कितने प्रतिशत कम है अभी आप?
पच्चीस प्रतिशत कम हो गई।
कम है।
हाँ,
तो अगर एक डोज और दे देते तो उसका खर्चा, और अगर इसमें हम मान के चलते हैं पंद्रह परसेंट भी बढ़ जाता तो आपको फ़ायदा होता या नुकसान होता?
फायदा होता सर जी।
फ़ायदा होता। तो ये गलती
हाँ, फायदा भी होता और व्यापारी से हो वो आलू लेने को लिए तैयार हो जाता, क्वालिटी अच्छी होती।
तो अच्छा अच्छा अच्छा, एक बात और बताइए, आपने कोई और दवाई लगाने की क्यों नहीं सोची?
हाँ
बहुत दवाई आती है इसकी तो, फ्यूराडान आती है, निमिट्स आती है, वेलम प्राइम आती है, और दवाई लगाने की क्यों नहीं सोची?
साहब जी, ले साहब जी इसलिए नहीं दी क्योंकि उसका खर्चा भी ज़्यादा है। मेरे के ऊपर एक फ़ोन आया था, आ, मेरा दोस्त है, आ, वो हमको कई कई बार उसके साथ बात होती है।
अच्छा,
उसने बोला था कि बाहर की एक वेलम प्राइम आती है, मैं कि उसने बोला कि एक बीघे का खर्चा दो हज़ार लगेगा और आपको इसका दस दिन में ही लगाना पड़ेगा, इसके बाद वो आपको ज़्यादातर रिजल्ट नहीं मिलेगा इससे, जो दस दिन में नहीं लगाओगे तो। तो इसने मैंने बोला कि मैनेजमेंट नहीं हो पाएगा, क्योंकि मैं पूरा फसल बोने के लिए तैयार था दस दिन में, तो वो हो ही नहीं पाना, शक्य नहीं था मेरे लिए, इसीलिए नहीं दिया और खर्चा भी ज़्यादा था सर साहब जी।
तो आप ये जो दवाई लगाई है इससे सेटिस्फाई हैं?
हाँ, सेटिस्फाई हूँ।
अच्छा, अब अगले साल आप क्या करेंगे?
पहले से ही बोलूँगा कि भाई ये दवाई मेरे को चाहिए।
क्योंकि हाँ इसको करने के लिए
इसको करने के लिए। आप एक काम और करेंगे मेरे कहे से, जब इसमें कोई भी फसल लगाएंगे तो उसमें गोबर की खाद में मिलाकर अभी दो तीन एक बायो एजेंट आते हैं, जिसमें ट्राइकोडर्मा है, सुडोमोनास है और आपका एक पेसिलोमाइसिस लिनासिनस है।
हाँ। अच्छा। अच्छा। अच्छा।
तो गोबर में मिलाकर उस चीज़ को और खेत में डालिएगा उसको पहले से, और उसको डालने के बाद देखना कि आपको फसल पर क्या फ़र्क पड़ता है।
अच्छा।
हो सकता है कि 80 परसेंट आपके खेत में नीमाटोड आए ही नहीं, पहली चीज़ आप।
अच्छा।
लेकिन आपको बस एक चीज़ का ध्यान रखना, ये नहीं कि आ गया तो भाई त्यागी जी ने मेरा नुकसान करा दिया। हो सकता है मैंने बताया फ़ायदा भी हुआ है लोगों को।
हाँ।
आपको एक ध्यान रखना है कि पौधों को मतलब लगभग 10 दिन के बाद जैसे ही निकलेंगे आपको देखते रहना, वॉच करना है 30-35 दिन तक। अगर 35 दिन तक वो सब सही चले फिर थोड़ा प्रत्येक सप्ताह उनको देखना है।
अच्छा। अच्छा।
हो सकता है आपको इसकी भी ज़रूरत ना पड़े, और ज़रूरत पड़ी अगर थोड़ा सा भी लगा, जरा सा भी लगा आपको, तो एक डोज से ही अच्छा और काम चल जाए और ज़्यादा होना, क्योंकि जब तक आपने दवाई दी कुछ ना कुछ डैमेज हो चुका था।
हाँ। हाँ। हाँ।
तो वो एक ऑर्गेनिक दवाई है, वो बायो एजेंट है, कोई केमिकल नहीं है, और वो पहले से ही आपकी ज़मीन में उसकी तैयारी कर देता, उनकी सुरक्षा प्रदान करता।
अच्छा।
बहुत अच्छा प्रोडक्ट है जो मैं यूज करता हूँ उनको जो है ना। और मैंने कई बार कहा तुषार भाई को कि आप इसको थोड़ा सा इसकी तरफ भी ध्यान दीजिए इसमें करने के लिए, तो वो करना और उसका रिजल्ट फिर मेरे साथ भी शेयर करना है आपका।
अच्छा। चौक्कस सर जी करूँगा।
अच्छा, आप क्या कहना चाहेंगे अब किसान भाइयों को इसके बारे में जो इस दवाई का?
किसान भाइयों को तो मैं कहना चाहूँगा, क्योंकि मेरे को तो ऐसा ही था कि इस साल समझो मेरे पास 25 एकड़ ज़मीन है, तो ऐसे ये फर्स्ट नंबर वाला मेरा खेत है, तो इसमें से तो ज़्यादातर अच्छी ही फसल होती थी। तो पहले दिखता था कि इसमें इस साल साला पूरा फसल नहीं होगा। जब भी निस्टोड डाला तो इसके बाद मेरा क्या मैं बोल नहीं पाऊंगा, मेरे को आनंद हुआ कि इस साल दवाई तो अच्छी है।
चलो अब आप अपना फ़ोन नंबर बताइए, कुछ किसान पूछ सकते हैं आपसे कि भाई त्यागी जी आए थे और आपने ये बताया था, तो वो फ़ोन कर सकते हैं।
हाँ।
फ़ोन बताइए और इंग्लिश में बोलना। हाँ, फ़ोन नंबर बताओ।
हाँ, ओके सर. Nine four two six eight nine six eight two eight.
Mukesh भाई पटेल इनका नाम है, आप इनसे कांटेक्ट कर सकते हैं और ये पूछ भी सकते हैं। अब आइए हम मिलाते हैं इनके मित्र और जो ये दवाई रखते हैं कि इन्होंने इनकी किस प्रकार से। महेश भाई, आप ये बताइए कि आपको कैसे कॉन्फिडेंस आया कि दवाई काम करेगी? जब आपने डीलर से, आपका तो काम है, आप जो भी महंगी दवाई करोगे ज़्यादा कमीशन भी मिलेगा, अच्छा भी होता, फिर क्यों किया आपने ये?
हाँ। हम्म। जब इन्होंने मुझे पहली बार यहाँ पे फील्ड में बुलाया तो मैंने देखा कि नेमाटोड का अटैक है ही। अभी बाज़ार में तो बहुत सी दवाइयाँ मिलती भी हैं, कार्बोसल्फान है, फ्यूराडोन है, फिर वो बायर का है वेलम प्राइम।
अभी इसमें क्या हुआ कि कार्बो जो होता है अब अपना फ्यूराडोन, वो ज़्यादातर लोग यहाँ पे बुआई के समय ही ज़मीन में दे देते हैं, लेकिन इसका तो समय निकल गया था। जब इन्होंने मुझे बुलाया तब एक महीने का इनका ये हो गया था क्रॉप, तीस दिन हो गए थे, और तीस दिन में जो वेजिटेबल ग्रोथ होना चाहिए था वो नहीं हुआ था।
तीस दिन हो गए।
तो फिर वेलम प्राइम का भी वो, वो मुझे तो मालूम था कि उसके अंदर क्या होता है कि वो कंपनी कहती है कि जीरो से दस दिन में आपकी बुआई बुआई के जीरो से दस दिन में आप उसको अप्लाई करो तो अच्छा रिजल्ट मिलता है, और दवाई भी महंगी है। तो इसलिए मैं किसान को पहले से तो मुझे थोड़ा कॉन्फिडेंस था कि किसान को ज़्यादा खर्चे में नहीं डालना एक बार, तो इसलिए और बाद में कि ये जो निस्टोड जो है उसका मैंने भी आगे भी एक दो जगह पे ऐसे रिजल्ट लिया हुआ है। मैं खुद भी किसान हूँ, मैंने मेरे खेत में भी ये किया हुआ है, तो मुझे रिजल्ट अच्छा लग रहा था, तो इसलिए मैंने इनको ये सजेस्ट किया। और इसके साथ में फंगीसाइड होता है किक, वो भी इसके साथ में करवाया, क्योंकि उस टाइम में थोड़ा जड़ों में सड़न जैसा लग रहा था मुझे। तो दोनों के साथ मिलने से ये प्लांट एकदम से ग्रोथ में आए, और जो ग्रोथ पिछले एक महीने में नहीं हुआ था वो बीच पंद्रह दिन में हो गया पूरा।
किसान साथियों, मेरा जो एक, जब भी हम कोई रिसर्च करते हैं या किसी का उस पर काम करते हैं तो उसे हिंदी में कहते हैं, उसको इंग्लिश में कहते हैं हाइपोथेसिस। यानी आपको एक ये बनाकर चलना है कि मैं जो काम करूँगा उसका रिजल्ट क्या होगा, निगेटिव होगा या पॉजिटिव होगा, ये बनाकर चलते हैं उसमें। तो मैंने काफ़ी दिनों से इस पर पढ़ रहा हूँ, लोगों से मिल रहा हूँ, अपनी भी बुराई सुन रहा हूँ, लोगों के फीडबैक भी ले रहा हूँ, लेकिन मेरा जो एक एनालिसिस है वो इस तरफ जा रहा है कि नीमाटोड का सोर्स केवल नर्सरी नहीं है। हाँ, नर्सरी से भी आता है, लेकिन केवल नर्सरी रही नहीं है, और ये प्रत्येक ज़मीन में नीमाटोड होता है, लेकिन ये कब एक्टिव होता है इस बात पर हमको ज़्यादा ध्यान रखना है। अब इनके पास तो कोई नर्सरी नहीं थी, है ना, फिर भी यहाँ पर क्यों आ गया ये? तो उसमें एक कंडीशंस भी होती हैं, वातावरण की कंडीशन। नीमाटोड हमेशा शुष्क ज़मीन में आता है, और यही कारण है कि जब शुष्क मौसम होता है और उसमें पानी की कमी होती है, इसलिए रेतली ज़मीन में सबसे ज़्यादा आता है, क्योंकि उसकी होल्डिंग कैपेसिटी कम हो जाती है। तो इसके लिए आप इस बात पर थोड़ा प्रयोग करना शुरू करें, चाहे थोड़े एरिया में शुरू करें, कि आप गोबर की खाद में आप ट्राइकोडर्मा, सुडोमोनास और पेसिलोमाइसिस लिनासिनस मिलाकर अवश्य डालें।
इस पर आपको चमत्कारिक परिणाम मिलेंगे, कम से कम इसको फ़ायदा होगा, अच्छा फ़ायदा होगा। और उसके बाद अपने पौधों की, अगर आपके खेत में एक बार आ गया, अपने पौधों की प्रति सप्ताह जितनी जल्दी जल्दी हो सके पहले एक महीने में उनकी देखभाल करें और पता करें। ये मैंने बता दिया है कि ये आपका पौधा है, तो आप इसकी जड़ लीजिए और इस जड़ को पानी में भिगो लीजिए, जो मुझे डॉक्टर कुलकर्णी ने बताई है वहाँ पर राहौरी में जो मिला था, उन्होंने कहा त्यागी जी बड़ा सिंपल है, कोई माइक्रोस्कोप नहीं चाहिए, कुछ नहीं चाहिए, पौधा उखाड़ो, पानी में डालो, इस जड़ को पकड़ो ऐसे और ऐसे निकाल लाओ। अगर आपको कहीं मोटापन महसूस होता है तो समझ लीजिए नीमाटोड की शुरुआत हो चुकी है। अगर नहीं है तो ये नहीं है। अगर आपको जरा सा भी बहम हो तो किसी भी विशेषज्ञ या किसी जानने वाले से पता कर लीजिए, या इसको आप कहीं पर भेजकर बात कर लीजिए, फ़ोटो भेज दीजिए इसकी, और अगर इसे भेजते हैं तो ये करें। ये हुई पहली बात। किसान साथियों, दूसरी बात ये मैं बताना चाहता हूँ, जिन लोगों के यहाँ भी नीमाटोड है, हो सकता है कभी-कभी कोई दवाई ना काम करती हो, तो आप अपनी ज़मीन का साल में एक बार टेस्ट अवश्य कराएं, जिसमें तीन मुख्य एलिमेंट हैं, तत्व हैं, आठ माइक्रोन्यूट्रिएंट हैं, उसकी पीएच वैल्यू है, उसकी कार्बन रेशो है। ये तो हुई मिट्टी के टेस्ट की बात, आप कहीं भी करवाएं। और दूसरी, एक फंगस का टेस्ट अवश्य कराएं। अगर फंगस का टेस्ट कराएंगे, जिस दवाई से अगर नीमाटोड को फ़ायदा नहीं मिलता, तो मुझे ये पूर्ण विश्वास है कि वहाँ पर फंगस ज़रूर है। अभी मैं कुछ पौधे और कुछ फसल देखकर आया हूँ कि जिन पौधों में नहीं, वहाँ पर फंगस का अटैक है, तो फंगस की दवाई अवश्य डालें। और यही कारण है कि सभी दवाइयाँ कुछ ना कुछ जगह पर काम नहीं करती। दवाई डालने से आप ये सोचिए कि आपके कोई जख्म हो गया, आपका वो ठीक हो गया, लेकिन उसकी बढ़वार शुरू नहीं हुई, वहाँ पर कुछ ना कुछ रह गया, कुछ ना कुछ रह गया, तो आपका नीमाटोड तो ख़त्म हो जाएगा, लेकिन जो फंगस है वो नई जड़ों को निकलने नहीं देता है। उसका भी ध्यान रखिए और थोड़ा प्रयोग करिए। इसी के साथ मैं धन्यवाद करता हूँ मुकेश भाई का और आपका भी, और विदा लेता हूँ। धन्यवाद, नमस्कार, जय हिंद, जय भारत, वंदे।